ये है class seventh English new gems Ratna Sagar workbook solution of chapter a child's thought. इस वीडियो में हम इस पोम की कुछ सॉल्यूशंस देखने वाले हैं और अगर आपको इस वीडियो के क्वेश्चन आंसर चाहिए या फिर चैप्टर का एक्सप्लेनेशन भी चाहिए तो आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ज़रूर मिलेगा या फिर आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं जो कि पोम से हमें मिले हैं, यानी पोम्स की कुछ लाइनें हैं जिनका मतलब हमें यहाँ पे चूज़ करना है कि कौन सा मीनिंग उसका सही है। राइट बाय स्ट्रीम, अब राइट बाय स्ट्रीम का जो मीनिंग पोम में निकल के आता है वो है take a boat right down the stream. Next है the border all this land of dream, इसका मीनिंग यहाँ पे पोम में आया है that lie adjacent to this land. Seek in vain का मतलब है पोम का look for without any success. Flank the door का मतलब है stand on both side of the door, जो कि हमने देखा था कि बोट्स, जो बच्चा जब जागा था तो उसने देखा था कि उसकी बहुत दोनों साइड में बूट रखे हुए थे। इसी तरीके से ब्लू स्ट्रीम रिपिंग रेन का मतलब इस पोम में है the water in the blue streams moved in a small waves. Next है फिल इन द ब्लैंक्स में। फिल इन द ब्लैंक्स में ये बताते हैं कि आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं एक बॉक्स में। यहाँ पर एक मैं बॉक्स बना देता हूँ, तो इन बॉक्स में ये कुछ वर्ड्स हैं, इनको हमें सही fill in, fill in the blanks में फिल करना है। और यहाँ पर हमें कुछ वर्ड्स भी दिए हुए हैं उन फिल इन द ब्लैंक्स में जिनमें अंडरलाइन है, यानी इन वर्ड के साथ कौन से वर्ड इनमें से कौन से हम चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे ट्यून के साथ वर्ड यूज हो सकता है कैची, कैची ट्यून। स्किन कैसी होती है? फ्लोलेस। स्टेयर्स के, स्टेयर्स कैसे होती हैं? स्टीप। इसी तरीके से क्रेकिंग डोर, ठीक है, क्रेकिंग जो होती है एक आवाज़ होती है, ठीक है, तो इसी तरीके से कोई डोर है जो आवाज़ निकाल रहा है क्रैकिंग की। इसी तरीके से नेक्स्ट है जजमेंट साउंड, और नेक्स्ट नॉइजी। नॉइजी आप बताते हैं शोर, जब शोर होता है। The teacher had hard time controlling the noise की क्लास, जो कि टीचर हैं वो उन्हें बड़े ही मुश्किल से वो कंट्रोल कर पा रहे हैं नॉइजी क्लास को, जो शोर बचा रहे हैं बच्चे क्लास। नेक्स्ट है क्लियर स्काई और लास्ट फर्म ग्राउंड। इसके बाद आते हैं हम सी पार्ट पर। सी पार्ट में यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, इसमें बताते हैं one can make small word without a from a big word. एक बिग वर्ड्स जो होता है उसमें से हम छोटे छोटे वर्ड्स भी बना सकते हैं। मेक एज मैनी थ्री और four letter word from this two words. In words में से करीबन थ्री या फोर वर्ड्स के आपको कुछ वर्ड्स बनाने हैं। तो हमने यहाँ पे कुछ वर्ड बनाए हैं, जैसे प्रोलिंग से हम यहाँ पे निकाल सकते हैं row, R O W row. Next है प्रोलिंग, प्रोलिंग लिखा है यहाँ पे, रोलिंग आ गया है, आउल आ गया है, यहाँ पे लो नहीं है, एल I N G लिंग हो सकता है या फिर ग्रीन या रिंग, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया है। नेक्स्ट इसी तरीके से देखेंगे एन्चांटेड में चैंट, यहाँ पे होल नहीं हैट है, H A T hat, cat, dent, ant, hen, ten, dean, ये सारे वर्ड्स हम इनसे बना सकते हैं। नेक्स्ट है डी पार्ट में An anagram. An anagram क्या होता है? Anagram is a made by rearranging the letter of another word. Anagram एक तरीके से वर्ड्स होती हैं जिनको हम रीअरेंज कर कर दूसरे न्यू वर्ड्स बनाते हैं। देखिए यहाँ पे आपको एग्जांपल दिया हुआ है स्ट्रीम। स्ट्रीम को हम अगर लेटर्स को उनके जो अल्फ़ाबेट्स हैं उनको चेंज करें तो हमें एक नया वर्ड मिल गया है मास्टर्स। इसी तरीके से हमने इनमें से बनाए हैं कुछ वर्ड्स। टावर को हमने जब वर्ड इसके लेटर्स को एक्सचेंज किया, मतलब उनकी चेंज की डायरेक्शन, तो ये वर्ड बना रोट। लोस्ट को हमने अल्फ़ाबेट्स को चेंज कर कर स्लोट बनाया, वेक को वीक बनाया और बूट्स को बूस्ट बनाया। इसी तरीके से अब आते हैं हम ग्राम ग्रामर स्टडी में। इसमें लिखा हुआ है replace the underline word with the correct relative pronouns. अब यहाँ पर आप देखोगे कुछ वर्ड्स जिन पे अंडरलाइन है, यहाँ पे क्वेश्चन में नहीं है, आंसर में मैंने दिया हुआ है। कुछ वर्ड्स हैं जो उनमें अंडरलाइन है, उनको हमें सही वर्ड से चेंज करना है, रिप्लेस करना है। तो यहाँ पे मैंने सभी को रिप्लेस किया है, जैसे एक में आया that, second में हुज, थर्ड में वर, फोर्थ में हु, इस तरीके से यहाँ पे सभी आंसर यहाँ पे फिल कर दिए हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट है हमारा F question. Frame question for this sentence beginning with the interrogative pronouns who, whom, which और व्हाट। अब हमें यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं, इन सेंटेंसेस की हमें क्वेश्चंस बनाने हैं। अब यहाँ पे एक एग्जांपल भी दिया हुआ है, जैसे कि एक सेंटेंस था जिनका इन्होंने यहाँ पे क्वेश्चन बनाया है, इसी तरीके से अब हमने भी क्वेश्चन बनाए हैं। हमें अब एक लाइन दे दी है, the name of the dance troupe is paradise bird. इसका जब हम क्वेश्चन बनाएँगे तो इस ये होगा what is the name of the dance troupe paradise bird. Next है line, father is speaking to Rajat on phone. अब क्वेश्चन इसका बनता है who is the Rajat Rajat father speaking to Rajat. Next है the cat drank the milk, who drank the milk, a cat. किसने वो दूध पिया, क्या कैट ने? इस तरीके से हम क्वेश्चन बनाया। नेक्स्ट है I want to story book for my birthday. क्या हमें एक बर्थ अपने बर्थडे पर उसे एक बर्थडे पर एक स्टोरी बुक चाहिए, तो हम यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है what do you want for your want for your, मतलब यहाँ पे बर्थडे भी लिख सकते हो, मैंने बर्थडे रिप्लेस हो गया यहाँ से। नेक्स्ट है question number question number six, इसमें लिखा हुआ है I give the packet to your brother. इसमें क्वेश्चन बन सकता है, यहाँ पे क्वेश्चन मैंने गलत लिख दिया है, गलती से ये रिप्लेस हो गया था। अब यहाँ पे इसकी जगह आप लिखिए whom did you give my packet. अब नेक्स्ट है question number seventh, Anuradha favourite book is a Pride and Prejudice. अब यहाँ पे क्वेश्चन भी आपके सामने लिखा हुआ है। नेक्स्ट है अब राइटिंग पोर्शन पे। राइटिंग पोर्शन में एफ क्वेश्चन है, imagine that you are a boy, young boy in the poem actually find himself in the land of dreams, what does he see, how Does he feel? Write a short composition using the phrase from the box. अब इन बॉक्सेस में इस वर्ड्स को यूज़ करते हुए हमें यहाँ पे एक शॉर्ट कंपोजिशन लिखना है, एक फ्रेज लिखना है। तो यहाँ पे हमने एक पैराग्राफ लिख दिया है इसके ऊपर। The boy slept while reading a story book on an adventure deep words and vast seas. मैं इसको ज़्यादा रीड नहीं करने वाला, वीडियो थोड़ी लॉन्ग हो जाएगी, आप देख लीजिए और इसको लिख सकते हैं। एंड थैंक यू. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक करना।